Hello students, welcome to T E T and C T E T Cracker channel. Today in this video we shall solve question of exercise four D, that is quadratic equation, right? जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग अभी तक तिरसठ नंबर क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं और आज इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे question number sixty four to sixty six, right. ये Rs Agrawal बुक है, क्लास टेंथ का मैथ है, न्यू एडिशन का बुक है, राइट। तो आप यहाँ से क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन में दिया हुआ है the length of a rectangle is thrice as long as the side of a square, right. The side of the square is four centimetre more than the width of the rectangle. Their areas begin equal, find their dimension, right. Question में कहा जा रहा है कि जो रेक्टेंगल का लेंथ है वो जो स्क्वायर का एक साइड है उसका थ्राइस है, ठीक है। अगर हम स्क्वायर का साइड एक्स मानते हैं तो रेक्टेंगल का लेंथ क्या हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक। उसी तरह से कहा जा रहा the side of the square is four centimetre more than the width of rectangle. तो जो रेक्टेंगल का जो विड्थ है उससे चार सेंटीमीटर ज्यादा क्या है, तो स्क्वायर का साइड है। इसका मतलब रेक्टेंगल का विड्थ क्या है, चार सेंटीमीटर कम है, तभी ना ये स्क्वायर का साइड चार सेंटीमीटर अधिक होगा। तो इसको अगर हम मानेंगे तो क्या मानेंगे, एक्स माइनस फोर, राइट। उसके बाद कहा जा रहा है their area begin equal, दोनों का एरिया क्या है, इक्वल है। उसके बाद हमें फाइंड आउट करना है इसकी dimension, that means length and breadth, right. तो देखिए इस क्वेश्चन को हम कितना इजी तरीका से इसको सॉल्व कर सकते हैं, राइट। क्वेश्चन को हम पहले फिगर के थ्रू समझेंगे। तो देखिए ये हमारा एक रेक्टेंगल है, राइट, ये हमारा एक रेक्टेंगल है और ये हमारा एक स्क्वायर है, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि जो स्क्वायर का साइड है, मान लेते हैं कि ये स्क्वायर का साइड x है, तो रेक्टेंगल का लेंथ इसका थ्राइस है, इसके साइड का थ्राइस है, that means इसका जो लेंथ है वो कितना है, थ्री एक्स है, राइट। अब कह रहा है क्या, the side of a square is four centimetre more than the width of rectangle. जो स्क्वायर का साइड है वो रेक्टेंगल के वृत्त से चार सेंटीमीटर अधिक है, तो हम रेक्टेंगल के वृत्त को ही माइनस कर देते हैं, x minus four. इसको हम अधिक कहें या तो फिर इसको हम कम कहें, बात बराबर है, ठीक है। तो इसको हम क्या मान लें, इसका वृत्त हम मान लें x minus four और इसकी जो लेंथ है वो थ्री एक्स है, राइट। अब देखिए कह रहा है दोनों का एरिया क्या है, इक्वल है, right. Let the side of a square be x, right. Square का साइड हम x मान लिए, then the length of a rectangle will be three x, right. तो लेंथ रेक्टेंगल का क्या हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। और कहा जा रहा है कि इसकी जो साइड है इसका फोर हम ऐड करते हैं तो इसकी वृत्त बराबर है, तो इसी में हम माइनस कर देते हैं, दोनों इक्वल है, ठीक है। तो width of the rectangle क्या होगा, x minus four, right. According to question area of area of a square equal to area of rectangle, right. तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर है ना, साइड स्क्वायर होता है तो एक्स स्क्वायर, और एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ है ना, तो three x into x minus four, right. ये इक्वल दे रखा है तो दोनों को इक्वल करके यहाँ से हम x का वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखिए x square equal three x, इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, three x square minus twelve x, right. X square minus three x square equal minus twelve x, minus two x square equal minus twelve x, minus minus ये कट हो जाएगा, तो x square equal क्या होगा, y two, और x equal अगर हम करें तो क्या हो जाएगा, देखिए x equal, या तो फिर आप इस तरह से कीजिए, x equal क्या हो जाएगा two x, right. X equal to x, तो ये कट जाएगा सिक्स टाइम, तो x equal क्या हो गया सिक्स, राइट। अब इसकी डायमेंशन निकालना है, तो इसकी dimension means length and breadth क्या है, तो लेंथ इक्वल, हमारा लेंथ क्या था, लेंथ था ये थ्री एक्स, तो देखिए length equal three x, three into six that is eighteen centimetre, right. और विड्थ दिया हुआ है x minus four, तो ये क्या हो जाएगा six minus four that is two centimetre, right. और साइड ऑफ अ स्क्वायर क्या हो जाएगा, a square is six centimetre, right students. This is the answer, right. I hope ये समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए question number fifty six, Question number sixty five, a farmer prepares a rectangle vegetable garden of area one eighty square meters, right, with thirty nine meters of barbed wire. We can fence the three side of the garden, leaving one of the longer side unfinished. Find the dimension of the garden, right. कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि एक फार्मर है जो रेक्टेंगल शेप में एक वेजिटेबल गार्डन प्रिपेयर कर रहा जिसकी एरिया गिवन है, ठीक है। और नेक्स्ट कहा जा रहा है कि थर्टी मीटर जो वार्ड वायर है उस वायर को उस रेक्टेंगल गार्डन में थ्री साइड उसे फिनिश करना है और एक जो लॉन्ग साइड है उसे छोड़ देना है, लिविंग रहना है, ठीक है, छोड़ देना है। तो इसकी डायमेंशन क्या होगी, ठीक है। तो देखिए इसको हम फिगर के थ्रू समझेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। Question number sixty five, right. तो ये इस तरह के रेक्टेंगल शेप का एक गार्डन है और इसकी एरिया दी हुई है one eighty metre square, right. तो हम मान लेते हैं let the length length of rectangle V X, ठीक है। इस रेक्टेंगल की हम लेंथ जो है x मान लेते हैं, ठीक है, ये x हो गई। तो इसकी ब्रीथ क्या होगी, तो जो एरिया होता है और लेंथ को हम डिवाइड कर देते हैं तो इसकी ब्रीथ आ जाती है। जैसे देखिए एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, area of rectangle rectangle L into B है ना। तो हमें क्या निकालना है, बी निकालना है। तो देखिए एरिया जो दिया हुआ है एरिया वाई एल है ना, उसी तरह से एरिया दी हुई थी एक सौ अस्सी मीटर स्क्वायर और जो लेंथ था उसे हम डिवाइड कर दिए तो ये हमारा ब्रीथ हो गया, राइट। तो ब्रीथ क्या हो जाएगी, Width equal one eighty upon x, right. अब कहा जा रहा है कि थर्टी थ्री मीटर जो वायर है उस वायर को थ्री जो थ्री साइड है उसको फिनिश किया जाता है और वन लॉन्गर साइड जो है इस साइड को छोड़ दिया जाता है, ठीक है, इस साइड को छोड़ दिया जाता है। तो जो रेक्टेंगल का लेंथ होता है वो ये, ये एक्स मान लिए हम, तो ये भी क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। और ये जो ब्रीथ है वन एटी अपॉन एक्स, तो यहाँ भी क्या होगा वन एटी अपॉन एक्स, ठीक है। तो थर्टी नाइन मीटर वायर से इस इस साइड और इस साइड और इस साइड को फिनिश किया गया, ठीक ना, फिनिश किया गया। तो देखिए ये दो ये तीनों साइड को हम ऐड करके इक्वल थर्टी नाइन दे देंगे और इसको छोड़ देंगे, ये इसमें वायर नहीं लगाया गया, राइट। तो देखिए x plus one eighty y x plus one eighty y x equal thirty nine metre, right students. तो देखिए इसको आप सॉल्व कर लीजिए आप, तो x plus ये दोनों को पहले सॉल्व कर सॉल्व कर लीजिए, तो x one eighty plus one eighty equal thirty nine है ना। तो x plus x one eighty one eighty add करेंगे तो कितना हो जाएगा three sixty equal thirty nine. अब देखिए x L C M लिए तो ये x square plus three sixty equal three nine, right.
right. तो इतना हो जाएगा x square plus three hundred sixty upon x equal thirty nine, right. अब देखिए यहाँ हम इसको सॉल्व कर दे रहे हैं, x square plus three hundred sixty upon x equal three nine, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो x square plus three hundred sixty equal thirty nine x, right. X square minus thirty nine x plus three hundred sixty equals to zero. इसका फैक्टर निकाल लेंगे हम। तो देखिए इसका फैक्टर अगर हम करें थ्री हंड्रेड सिक्सटी का, तो इसका दो फैक्टर क्या हो सकता है जो दोनों को ऐड करके हमें थर्टी नाइन लाना है, है ना। तो देखिए अगर हम माइनस में ट्वेंटी फोर एक्स ले लेते हैं और माइनस हम फिफ्टीन एक्स ले लेते हैं तो ये आपस में क्या हो जाएगा, ये आपस में ऐड करने के बाद थर्टी नाइन हो जाएगा, राइट। तो देखिए x square minus twenty four x minus fifteen x और plus three hundred sixty equals to zero, right. तो x common लेंगे, x minus twenty four minus fifteen लेंगे तो x minus twenty four, right. तो x equal क्या हो गया ट्वेंटी फोर और यहाँ भी x equal क्या हो जाएगा फिफ्टीन, राइट। तो x का दोनों वैल्यू जो है पॉजिटिव आ रहा है, तो इसका ही जो लेंथ और ब्रेथ होगा वो दो वैल्यू में आएगा, ठीक है। मान लेते हैं कि x जो हमारा क्या था, रेक्टेंगल का लेंथ था, है ना। तो लेंथ इक्वल क्या है, अगर ट्वेंटी फोर है तो ब्रेथ क्या हो जाएगी, तो breadth one eighty upon twenty four, right. अब इसको काटेंगे आप, तो देखिए तो यहाँ इसको हम काटेंगे तो अगर सिक्स से करें तो ये फोर टाइम और ये थर्टी, फिर टू से काटेंगे तो टू टू जा फोर फिफ्टीन, और फिर फिफ्टीन बाई टू करेंगे तो हमारा जो ब्रीथ है वो आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। और अगर हम लेंथ फिफ्टीन लेते हैं, लेंथ इक्वल फिफ्टीन, तब ब्रीथ क्या हो जाएगा, देखिए वन एटी अपॉन फिफ्टीन, तो इसको आप जब काटेंगे तो ये ट्वेल्व टाइम कट जाएगा, राइट। इस तरह से इसका आंसर दो होगा, राइट स्टूडेंट्स। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं, question number sixty six.
Let's do question number sixty-six. Question number sixty-six is the area of the right triangle is six hundred centimeter square, right? एक राइट ट्रायंगल है जिसकी एरिया गिवन है six hundred centimeter square. If the base of the triangle exceed the altitude by ten centimeter, जो इस ट्रायंगल का बेस है उसे टेन सेंटीमीटर इसके अल्टीट्यूड से ज़्यादा कर देते हैं, एक्सीड कर देते हैं, तो find the dimension of the triangle. तो हमें डायमेंशन बताना है, राइट। तो देखिए इसको हम फिगर के थ्रू पहले हम समझेंगे, then हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, ये हमारी राइट एंगल ट्रायंगल गिवन है, राइट। अब देखिए कहा जा रहा है इसकी जो एरिया है वो सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसकी एल्टीट्यूड से इसकी जो बेस की लेंथ है वो टेन सेंटीमीटर एक्सीड कर दिया जाता है। तो अल्टीट्यूड हम एक्स मान लेते हैं, इसकी बेस क्या हो जाएगी तो x plus ten, right students. अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे। Let the the altitude of a right angle triangle altitude of right angle triangle be x centimeter, right? Then base is x plus ten, right? The area of area of right triangle right triangle is क्या होता है, हाफ इंटू एल्टीट्यूड जो h होता है इंटू बेस, राइट। तो देखिए एरिया गिवन है सिक्स हंड्रेड, हाफ इंटू और जो अल्टीट्यूड है वो कितना है x और बेस क्या है x plus ten, right. तो ये टू से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो twelve hundred equal x into x plus ten, right. तो देखिए twelve hundred equal x square plus ten x, right students.
अब इसको हम x square plus ten x और माइनस ट्वेल्व हंड्रेड इक्वल्स हम जीरो कर लेते हैं, राइट। तो देखिए अगर इसका हम फैक्टर करें ट्वेल्व हंड्रेड का टू पार्ट में करना है तो हम क्या कर सकते हैं, तो इससे हम प्लस में लाना है तो फोर्टी एक्स प्लस में रख लेंगे और माइनस में थर्टी एक्स रख लेंगे, तो ये हमारा मैच मैच हो जाएगा। देखिए एक्स स्क्वायर ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व हंड्रेड होगा और ये प्लस में और ये माइनस में, तो ये प्लस वाला साइन कंसीडर होगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टेन एक्स हो जाएगा। तो हम plus forty x minus thirty x minus twelve hundred equals to zero, right. अब देखिए एक्स हम कॉमन लेंगे तो x plus forty minus thirty common लेंगे तो एक्स माइनस माइनस प्लस, और यहाँ हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा फोर्टी इक्वल्स टू जीरो। तो x plus forty equals zero, x equal क्या हो जाएगा माइनस फोर्टी, जो कि हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे, माइनस का वैल्यू कंसीडर नहीं किया जाता है। और x minus thirty equals zero, तो x equal क्या है थर्टी, तो x का जो वैल्यू है वो क्या है थर्टी है, राइट। तो इसकी जो अल्टीट्यूड है वो कितनी आ गई, ये थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसका हमें क्या फाइंड आउट करना है, डायमेंशन फाइंड आउट करना है, that means base, hypotenuse, perpendicular, है ना। तो परपेंडिकुलर जो इसकी है वो क्या है थर्टी सेंटीमीटर, है ना। और इसकी बेस क्या हो जाएगी, देखिए base x plus ten equal thirty plus ten, तो ये क्या हो जाएगा फोर्टी सेंटीमीटर। अब हाइपोटेनस हम निकालेंगे, किस तरह से हाइपोटेनस निकाला जाता है, तो देखिए under root base square plus perpendicular. तो हाइपोटेनस क्या हो इक्वल क्या होता है under root base square plus perpendicular square, right. तो बेस इसका क्या है, बेस कितना आ गया फोर्टी अंडर रूट फोर्टी पे स्क्वायर प्लस और बे इसका जो परपेंडिकुलर है वो कितना है थर्टी, तो थर्टी का square, right, under root sixteen hundred plus nine hundred, right. ये दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। अब इसको रूट निकालेंगे तो ये क्या आ जाएगा फिफ्टी, राइट। तो इसका जो हाइपोटेनस है वो हाइपोटेनस कितना आ गया fifty centimetre, right students. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.